नमस्कार आप सभी को। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Derma KT Nf cream के बारे में। आज हम जानेंगे कि कौन-कौन सी समस्याओं को ठीक करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, इसको यूज़ करने के क्या फ़ायदे होते हैं, इसको यूज़ करने के बाद कौन-कौन से साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, इसमें कौन सा साल्ट कंपोजिशन पाया जाता है और इसको यूज़ करने का सही तरीका क्या होता है। तो इस क्रीम में कितना है दम, क्या है कम, सब बताएंगे हम। आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस क्रीम में यूज़ होने वाले साल्ट कंपोजिशन के बारे में। तो इसके अंदर ketoconazole होता है 20 मिलीग्राम की मात्रा में, क्लोबेटासोल प्रोपियोनेट होता है 0.5 मिलीग्राम की मात्रा में, जेंटामाइसिन होता है 1 मिलीग्राम की मात्रा में, और आपको बता दें इसके अलावा आयोडोक्लोर हाइड्रोक्सोक्लिनिल इसमें होता है। ये चार पांच साल्ट इसके अंदर पाए जाते हैं। अब बात करेंगे इसके यूजेस के बारे में कि कौन-कौन सी समस्याओं को ठीक करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, इसके क्या-क्या बेनिफिट होते हैं, ये पूरी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, पूरा वीडियो को देखें। अगर आप स्किप करेंगे तो आपको पूरी जानकारी इस क्रीम के बारे में नहीं मिल पाएगी। तो Derma KT Nf cream में ये जो सारे साल्ट पाए जाते हैं ये हमने आपको बता दिया। ये शरीर में कुछ रासायनिक पदार्थों के उत्पादन को रोकता है जो खुजली, सूजन और लालिमा का कारण बनते हैं। जेंटामाइसिन एक एंटीबायोटिक है और यह संक्रमण पैदा करने वाले बैक्टीरिया के विकास को, गुणन को रोकता है। ketoconazole कवक की कोशिका झिल्ली में हस्तक्षेप करता है, इस प्रकार उनकी वृद्धि को रोकता है और अंततः उनकी मृत्यु का कारण बनता है। जितने भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन होते हैं स्किन के अंदर, उन इन्फेक्शन को ख़त्म किया जाता है इस क्रीम द्वारा। और जितने भी रैशेज हो जाते हैं, खुजली हो जाते हैं, रिंग गाउन हो जाते हैं, ऐसी स्किन की समस्याओं को ठीक करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। और आपको बता दें बैक्टीरिया के कारण होने वाले त्वचा संक्रमण को ये कम करता है या बैक्टीरिया के डीएनए संश्लेषण में शामिल कुछ एंजाइमों को रोकता है, जिसके परिणाम स्वरूप बैक्टीरिया की मृत्यु हो जाती है या कुछ फंगल त्वचा संक्रमणों के खिलाफ भी प्रभावी होता है। आपको बता देते हैं Derma KT Nf cream को यूज़ करने से पहले कुछ बरतने वाली सावधानियों के बारे में। तो भाई Derma KT Nf cream केवल बाहरी उपयोग के लिए है, इसको मुंह के अंदर, कान के अंदर, नाक के अंदर यूज़ ना करें, ये स्किन के ऊपर ही यूज़ किया जाता है। इसे चिकित्सीय चिकित्सीय देखरेख में या डॉक्टर या फार्मासिस्ट के सुझाव के अनुसार ही उपयोग करें। अपने मन से परचेज करके इसको उपयोग ना करें, वरना आपकी स्किन इन्फेक्शन और बिगड़ सकती है। उपयोग से पहले लेबल पर दिए गए निर्देशों को ध्यान से पढ़ें। इसको उपयोग करने से पहले हाथों को अच्छे तरीके से साबुन से धो लें और अपनी स्किन को भी अच्छे तरीके से शुद्ध पानी से साफ़ कर लें। इस दवा का उपयोग करने से पहले और बाद में अपने हाथ अच्छे तरीके से धो लें। प्रभावित क्षेत्र पर थोड़ी मात्रा में Derma KT Nf cream लगाएं और थोड़ा मसाज करें, ज़्यादा रगड़ें नहीं। आँखों, नाक या मुंह में कोई भी दवाई जाने ना पाए, ये दवाई किसी के भी आँख, नाक, कान, मुंह में ये ना जाने पाए, वरना आपको फ़ायदे की जगह नुकसान हो सकता है। और इसको ओवरडोज मतलब कि ज़्यादा मात्रा में भी यूज़ ना करें, वरना इन्फेक् स्किन इन्फेक्शन सही होने की जगह आपको बढ़ भी सकता है। साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो वैसे तो मुख्य रूप से इसका साइड इफ़ेक्ट होता नहीं है, लेकिन किन किन्हीं लोगों में खुजली ज़्यादा हो सकती है या किसी को जलन महसूस हो सकती है इसको लगाने के बाद। ये छोटी मोटी प्रॉब्लम हो सकती है, तो वो समझ जाएंगे ये क्रीम उनको सूट नहीं कर रही है और अपने उनको अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से बात करें जिन्होंने आपको ये क्रीम दी है। यही थी Derma KT Nf के बारे में पूरी और सही जानकारी। हमारे द्वारा दी गई जानकारी इस क्रीम के बारे में आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर करें ताकि और लोगों को भी Derma KT Nf cream के बारे में पूरी और सही जानकारी मिल सके। हम अपने चैनल पर सभी प्रकार की दवाइयों की पूरी और सही जानकारी बिल्कुल हिंदी में फ्री में आपके लिए लेकर आते रहते हैं। आप भी चाहते हैं ऐसी दवाइयों की पूरी और सही जानकारी पाना तो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। आपको बता दें, इस दवाई की जानकारी देने के लिए हमने किसी कंपनी या ब्रांड से कोई प्रमोशन चार्ज या पैसा नहीं लिया है। हम बिल्कुल फ्री में हिंदी में पूरी और सही जानकारी आपके लिए लेकर अपने चैनल पर आते रहते हैं। आपसे बहुत ही जल्दी मुलाकात होगी एक और नई दवाई की नई जानकारी के साथ। Thank you so much.